Hello friends, आज मैं आपको Big Fish ये 2003 की एक बड़ी सी adventure, drama, fantasy movie explain करने वाला हूँ ये जो movie है, इस movie के story बहुत ही अचीब हो गरीब है इस movie में एक लड़की के father मरने वाले होते है अब उसे पता ही नहीं होता कि उसके father क्या करते है क्योंकि उसके father हमेशा उसे अचीब हो गरीब stories सुना थे है अपने father को जानने के लिए उनकी जो stories होती है, इनका sense बनाना चाहता है ये जो story है, ये अलगी तरह का adventure है इस movie में जो भी सब चीज़े मैं आपको बताऊंगा, इसे सिफ आप accept कर लीजेगा ये एक story है, as a fairy tale, आप इसे accept कर सकते हो इसके बाद में इसका क्या significance है, ये आपको movie के last में पता चल जाएगा हमागर देखे, तो stories क्या होती है stories ये एक सज जो जुट में लिप्टा हुआ होता है इसी तरहीए से आज की भी हमारी एक story है तो चलिए इस beautiful movie को explain करना start करते है movie start होती है, और इस story का main character हमें दिखता है इसका नाम है Edward Bloom इसके पूरे life के story हमें इस movie में बताई जाएगी अलग-अलग time period में, अलग-अलग story हमें बताएगा movie start होती है, तो Ed अपने son को उसकी story बता रहा होता है यह कहता है कि जब मैं यंग था, तो एक बड़ा सा fish हमारे गाव में था उसे कोई भी पकड़ नहीं सकता था बहुत सारे लोगों ने बहुत try किया पर कभी भी उसे पकड़ नहीं पाए अगर कोई उसे पकड़ भी लेता, तो उसका net फट जाता मैं इस fish को पकड़ने के लिए बहुत ही determined था एक दिन मैंने बहुत ही बड़ा सा rod लाया यह जो rod था इतना strong था तो यह building को भी पकड़ सकता है अब जो यह face है इसे पकड़ना असान नहीं है कितना भी लालज इसे कुछ भी fish का दे दो फिर भी यह पकड़ में नहीं आने वाला इसे पकड़ने के लिए मेरी जो एक ring थी यह मैंने धाव पर लगा दी थी यह ring जब मैंने पानी में डाली तो एक सेकन में इस fish ने यह पकड़ ली यह जो ring थी, यह मेरी wedding ring थी इसे मैं जाने नहीं दे सकता था इस fish ने इस ring को खालिया था फिर वो पकड़ में नहीं आया था मैं उसके पीछे-पीछे भागता गया अलग-अलग rivers मैंसे में घूमता हुआ उसे मैंने पकड़ लिया अब हमें स्टोरी बताते हुए ही दिखता है कि यही स्टोरी बच्चे के समर क्याम पर भी इसी Edward ने बताई है अब इसका जो बेटा है यह बढ़ा हो चुका है इसका नाम Will है Will की आजशादी है और इसकी शादी में भी Edward यही स्टोरी सुनाता है Will इससे एनॉय हो जाता है और वो बाहर जला जाता है फिर भी हमें यह स्टोरी कंटिनियों ही दिखती है एड कहता है कि उस फिश का मैंने पीछा किया जब मैंने इसे पकड़ा तो मुझे पता चला कि यह एक मादा है इसे बच्चे वने वाले है तो मैं उससे कैसे मार सकता था इसके बाद इसने उस फिश से कहा कि उसके रिंग उसे वापस कर दे और उस फिश ने उसे वा रिंग वापस कर दी एडवर्ड सब लोगों से कहता है कि उस दिन मैंने एक बड़ा सा लेशन सिखा कभी-कभी अगर एक बहुती ब्यूटिफुल लेट की तुमें चाहिए होगी तो उसे वेडिंग रिंग ओफर करना ही उस पर बेस सोलूशन होता है एडवर्ड का बेटा विल बाहर चला गया है तो एडवर्ड उससे पीछे जाता है उससे पुछता है कि क्या हुआ है विल कहता है कि हमेशा आप स्टोरी सुना दे रहे तो सच कहा है यह कभी मुझे पता नहीं होता हमेशा आप ही सब चीजों का अटेंशन लेकर जाते हो उसकी वेडिंग होती है और उस पर भी यही स्टोरी उसे सुना रहे है विल कहता है कि आप एकी स्टोरी बार बार सुना कर अपने आपका मज़ा गोड़ाते हो विल एड पर बहुत ही चिड़ गया होता है इसके बाद विल हमें कहता है कि इसके बाद मैंने तीन साल मेरे फादर से बात ही नहीं की मैं अपनी मदर को कॉल करता था और मदर कहे देती थी कि वो बहार है ऐसे वेसे क्योंकि मुझे उनसे बात ही नहीं करनी थी विल हमसे कहता है कि मेरे और मेरे फादर का जो रिष्टा है यह बहुत ही अलग है हम एक दूसरे को जान दे वह भी मुझे बहुत ही स्टेंजर मैसूस होता है हमेशा अलग-अलग स्टोरी मुझे वो सुनाते आ रहे है कभी भी एक्ट्व स्टोरी मुझे पता नहीं थी Will को लगता है कि उसके फादर ने कभी खिसी भी चीज़ के उसे कोई भी सच्चा ही बता इनी है इसी वज़े से वो अपने फादर से रिलेशन नहीं रखना चाहता एक दिन जब वो घर आता है तो उसकी वाइफ उसे कहती है उसके फादर को स्ट्रोग आ गया था अब विल घर आ जाता है अब फिर से एडवर्ड अपने सन को स्टोरी बता रहा है यह दिखता है यह स्टोरी है जब एडवर्ड छोटा था वो अपने फ्रेंड के साथ रात में एक भूतिया बंगले पर गया था वो एक दूसरे में बात करते है कि यहाँ एक विच रहती है इस विच की एक आग क्लास से बनी हुई है कोई भी अगर इस आग में देखता है तो उसे उसकी डेट दीख जाती है एड इस पर जादा भेले उने कर रहा था तो उसके फ्रेंड उसे कहते है कि जाओ फिर देख कर आओ उसे उकसाते अंदर जाने के लिए एड भी थोड़ा सा डरा हुआ होता है फिर वह अंदर जाता है इस विच से वो मिलता है उसे वो कंविंस कर लेता है कि उसके फ्रेंड से वो मिले उसके फ्रेंड जब इस विच के आख में देखते है तो कैसे मरने वाले है यह सब उने दीख जाता है इसके बात Edward घर तक इस वीच को छोड़ देता है ये इस वीच को कहता है कि मरना बहुत ही बुरा हो सकता है अगर आपको मरने ख्याल आगए तो आप सही से जी नहीं पाओगे पर आपको अगर पता होगा कि आप कैसे मरने वाले हो तो बहुत सारी चीज़े आपको पता चल जाएंगी बहुत सारी टाइम में आपको लगता है कि आपको मरने वाला है पर अगर उसे पता होगा कि इस तरह से वो नहीं मरने वाला तो ये बहुत ही इसी हो जाएगा यह जब अपने फादर को देखता है तो उसके फादर को पता होता है कि इसके वाए प्रेगनेंट है एडोस से कहता है कि अब तुमारी लाइफ बहुत ही सप्राइजेस से भरी होंगी तुमारा बच्चा होने वाला है तुम उसे बिगाडने के कोशिश करोगे मेरी तरह misleading उसे truth बता होगे और फिर भी वो सही से एक आदमी बन जाएगा तुम जिस तरह से एक अच्छे आदमी बन चुके हो तो मुझे नहीं लगता कि मैं एक bad father था विल थोड़ा सा उसके फादर को खिलाता है और कहता है कि मैं अब याँ हूँ इसके बाद हम कब मिलेंगे यह मुझे नहीं पता जो stories जो event जिस तरह से हुए थे क्या आप मुझे उस तरह से बता सकते हो एड इस पर शान्त हो जाता है उसे हो कुछ भी बताने नहीं वाला होता विल फिर disappointed होकर वहाँ से चला जाता है अब नेक सिन में हमें दिखता है कि विल जब छोटा था तो एड उसे और एक स्टोरी सुना रहा है यह कहता है कि जब मैं छोटा था तो मुझे एक बीमारी हो गई थी मैं जादा ही बढ़ने लग गया था इसी वज़े से मुझे तीन साल तक बेड में रहना पड़ा एक मशिन के साहरे यह जीता था यह इस स्टोरी में उसे बढ़ता है एड कहता है कि मुझे बहुत वक्त फिर मिला था मैंने सब इंसाइकलोपीडिया पढ़ कर डाली इसे मुझे बढ़ा जला कि एक फिर्ष होता है अगर उसे छोटे से बाल में तुम रखो तो छोटा ही रहेगा और अगर उसे ओशन में छोट दो तो तीन चार गुना वो बढ़ सकता है इसी तरह से मुझे भी लगा था मुझे लगा कि अब मैं बढ़ा होने वाला हूँ इसी वज़े से मुझे ये सब तकलिफ आ रही है इसके बाद एड कहता है कि जब मैं बढ़ा हुआ तो सब के साइज में मैं बहुत ही बढ़ा था उनकी जो स्पोर्ट स्टीम थी उसमें वो फर्स्ट आता था हर बार साइन्स कॉंपिटिशन हो या कोई भी हो इसमें ये फर्स्ट ही आता था अपने टाउन में आग अगरा लग गए तो इसे वो हेल्प करता था एक दिन इनके टाउन में एक बड़ा सा राक्षस आ गया इसने पुरा खेत खाड डाला ये बहुत ही बड़ा इशो हो गया था इस टाउन के मेर ने एक मिटिंग ली ये में सब लोग थे इन लोगों ने कहा था कि अब इस मॉंस्टर को मार देना चाहिए मेर खेता है कि इस शाहर में वाइलन्स नहीं होने दूँगा एड फिर आ गया आता है एड कहता है मैं उसे बात कर सकता हो कोई भी एक काम करने की लिए Ready नहीं था पर एड Cour voyage था एड फिर रिवर के पास एक cave में आ जाता है जब एड राक्षेस से बात करने लग जाता है तो इससे राक्षेस की सासो से ये बाहर फेका जाता है एड इस राक्षास सो कहता है कि जब तक तुम बाहर ने आओगे तब तक मैं यहाँ से नहीं जाने वाला यह राक्षास स्फिर बाहर आ जाता है यह उससे पुछता है कि तुम यहाँ क्यों आये हो एड कहता है कि as a human sacrifice कि तुम मुझे खास होगो इसके लिए मैं आये हो यह राक्षास से कहता है मैं तुम्हें नहीं खाने वाला एड उसे समझाता है और कहता है तुमारे सिर्फ size बढ़ा है तुम भी हमारे जैसे ही हो क्या तुमने कभी सोचा है कि तुमारे लिए यह town छोटा सा है अगर तुम बड़े से town में जाओगे तुम्हें वो लोग accept कर सकते है एड कहता है कि मैं छोटा सा हूँ पर मेरी जो will है मुझे कुछ कर कर दिखाना है यह बहुत ही बड़ी है मेरे लिए यह town बहुत ही छोटा सा ही है मुझे भी city में जाना है हम दोनों साथ चल सकते है यह राक्षस फिर उसे एक friend मिल गया है और उसे accept करने वाला शहर भी होगा इसे एक आशा में अब वो ready हो जाता है will को medal दिया जाता है और यह शहर की खीज होती है मेरे उसे कहता है कि जब भी तुम्हें फिर से वापस आना हो तब इस शहर के दर्वाजे तुम्हारे लिए खुले होंगे इसे सब लोग फिर अलविदा करते है यह राक्षस के साथ शहर जाने के लिए चलने लग जाता है अब अगर एक स्टोरी हो हम देखे तो एड जब छोड़ा था तो उसे एक बिमारी हो गई थी इसी वज़े से उसे तीन साल तक यहां रुकना बढ़ा था पर अपने बेट्डे को अगर उसने ऐसा कहा तो एक बहुत ही ज़ादा डिप्रेसिंग स्टोरी हो जाएगी इसके अलाव अपने बेट्डे को कहता है कि वो बढ़ा होने लग गया था तीन साल तक उसे इंसाइकलोपीडिया पढ़ना अच्छा लगता था तो उसे वो करने के लिए मिला एक पॉजिटिव वर्जन और एक इपिक वर्जन उसे सुनाता है उसके टाउन में एक बड़ा सा राक्षास आ गया था तो उससे निकालने के लिए उसने क्या क्या किया यह अपने सन को बताता है अगर हम इसे real life से compare करें तो राक्षास एक symbolic gesture represent करता है यह तो राक्षा से यह outcast है, कोई भी इसे बसन नहीं करता एडवर्ड जो है यह भी इसी टाउन में यही फिल करता है उसे कुछ बढ़ा करना है इसी वज़े से वो सिटी में जाना चाता है यह दोनों फिर फ्रेंड हो गए और यह दोनों सिटी में चले गए अगर रियालेटी में जो हुआ था अपने सन को बता देता तो इसकी इंटेंसिटी नहीं रहती इसका जो मैसेज है यह क्लियर नहीं जाता जैसे मुवी प्रोग्रेस होती रहेगी तो और भी चीज़े में आपको बताता रहूंगा फिरसी इस्टोरी अब स्टार्ट हो जाती है और एड हमें राक्षस के साथ दिखता है जब रस्ते से जा रहा होता है तो दो रस्ते ही नहीं दिखते है यह दोनों रस्ते एक ही जगा पर जाने वाले होते हैं एड राक्षास से कहता है कि मुझे इस रास्ते से जाना है, यह Adventure भरा है और बहुत ही Dangerous है, यहाँ क्या है यह मुझे पता नहीं है, तो मुझे अधोणना है, वो राक्षास को भता कर जाता है कि हम फिर से मेलेंगे, राक्षास को उससर बिली ने होता तो अपनी सब चीज़े वो राक्षस को दे देता है वो कहता है मेरे लिए जरूर तुम वेट करना एड़ फिर इस जंगलों से होते होए निकल जाता है इस जंगलों में इसे बहुत सारे difficulties आती है पर इससे वो जोंचता है ये कहता है कि अगर तुम difficulties से नहीं कुजरे तो कुछ अच्छा तुम्हें कैसे मिल सकता है ये जब ये जंगल पार कर लेता है तो वहाँ एक बहुत ही अच्छा सा ताउन उसे दिख जाता है इस ताउन का नाम है स्पेक्टर वहाँ पर जो लोग होते हैं इसे ही वेलकम करते है यह कहते है कि तुम तो बहुत ही जल्दी आ गए हमें लगा था कि तुम बाद में आने वाले हो एड़ और बेलिव नहीं करता कि यह लोग सब उसे जानते है यह जो टाउन है यह बहुत ही फिक्शनल है एड़ कहता है कि हमारे गाव से एक पोईट भी यहा आया था यहाँ जो अदमे होता है यह कहता है कि वो अभी भी यही है इस पोईट से मिलने फिर विल जाता है विल इस पोईट से पुछता है कि इतने टाइम तक तुम इस टाउन में रहे हो यह फिर से वापस तुमें घर जाना है ऐसा कभी भी नहीं लगा यह point कहता है कि यह बहुत ही peaceful है यहां कभी भी ज़्यादा गर्मी नहीं होती कभी भी ज़्यादा थंडी नहीं होती यह रहने के लिए बहुत ही perfect town है कभी मैं इसे छोड़ कर नहीं जा सकता यहां रहने के लिए जो सब चीज़े चाहिए इस सब कुछ available है आदमी अगर यहां आ गया तो उसे कही भी जाने के कोई भी ज़रूद नहीं है पर Ed को यह accept नहीं होता Ed एक free spirit होता है यह कहता है कि मुझे पता है कि यह बहुत ही perfect है और फिर भी मुझे सब कुछ चीज़े देखनी है actual life में जो सब adventures है मुझे feel करकर देखने है मुझे पता है कि मुझे इस तरह से life मिल नहीं सकती मेरी great भी इस decision को कर सकता हूँ फिर भी मुझे decision लेना है सब लोग इससे नाराज होते है क्योंकि अब वे वापस जाना चाता है Will सिर्फ 18 साल का है तो उसने अब लाइब देखी नहीं है यह लाइब देखने के लिए सब एशो आराम छोड़कर वह वहाँ से निकल पड़ता है जाते वक्त poet उसे help करता है जब यह जंगल में होते है तो poet अपनी कवीता उसे सुना रहा होता है यह जो कवीता होती है यह सिर्फ तीन लाइन्स की होती है यह जो poet है इस town की इस आरामों की जो lifestyle है इसमें घुल मिल चुका है इसी वज़े से यह सही से काम नहीं कर पाता यह जब जा रहा होता है तो उसे एक pond में mermaid भी दिखती है इस mermaid का वो बीचा करता है पर इसे पकड़ नहीं पाता वहाँ पर एक छोटी लड़की आती है यह छोटी लड़की उसे पसंद करती है यह वो कहती थी है इड़ कहता है कि इस time में फिर से वापस आउंगा पर मेरा अब यह time नहीं है जब सही time होगा तो 100% में यहाँ वापस आने वाला हूं इसके बाद फिर से जंगल में एड़ गुच जाता है और जब यहाँ से जा रहा होता है तब पेड उसे जकड लेते है यह बहुती डर जाता है उसे लगता है कि अब वो मरने वाला है पर तब उसे याद आजाता है कि इस तरह से वो नहीं मरने वाला उसके डिट कैसे होने वाली है यह उसे पता है अब फिर से बुड़ा एड़ दिखाया गया है और रात में अपनी फैमिली के साथ वो डिनर करता है जब रात हो जाती है तो उसकी डॉटर इनला उसके पास आकर बेट जाती है उसे वापनी बच्पन की स्टोरी सुनाता है वो कहता है कि ड्रीम से मुझे पता चल जाता था कि कोई मरने वाला है मुझे पहले पता चला था कि मेरी एंड मरने वाली है यह मैंने जब मेरे मदर और फादर से खा तो उन्हें ने मुझे वर बिलीव नहीं किया और नेक्स दिन सच्वाश मेरी end मर गई कुछ दिन माद मुझे फेसे सब नाया उस मुझे पदा चला कि मेरे फादर मरने वाले है मैंने मेरे फादर को ये सब बाती की मेरे फादर ने कहा कि उन्हें कुछ भी नहीं होने वाला पर फिर भी वो रैटर लो चुके थे दूसरे दिन जब वो काम पर गए तो वो डर डर कर ही काम कर रहे थे पुरे दिन में उनकी डेथ होने वाली है इसका वो इंतजार करते रहे पर यह हुआ नहीं जब वो घर वापस आये तो अपनी वाइफ से उसने कहा कि मेरा डेप बहुत ही खराब गया था एड की मदर बोली कि तुम्हारा दिन खराब गया है मेरा तो उससे भी बत्तर था सुभे में जब उठी तो दूद वाला हमारे पोस्ट पर ही पर कर पड़ा हुआ था यह बहुत फ़णी स्टोरी थी इसका मतलब था एड एक नाजायज वच्चा था अगर हम यहाँ एनलाइज करें तो एड नाजायज वच्चा था यह बहुत सीरेस सिच्वेशन होती है बहुत लोग इसे इफेक्ट होता है और यह किसी को बता बना भी बहुत ज़ादा डिफिकल्ट हो सकता है एड अपनी डॉटर इनलोग को यह बताता है तो इसे एक फ़णी बना देता है स्टोरीज में छुपा हुआ सच यही इस मूवी का पॉइंट है अब एड उसकी वाइफ से कैसे मिला था यह अपनी डॉटर इनलोग को बता रहा होता है वो से कहता है कि जब राक्षस के साथ मैं सिटी में आ गया तो मैं एक सर्वकस में गया था सर्कस का जो मास्टर था उसने जब इस राक्षस को देखा तो अच्छम भी धो गया इस राक्षस को उसने एक जब देथी इस सर्कस में ही एड उसकी वाइफ को देखता है इससे पहली बार में उससे प्यार हो जाता है इसका टाइम यही रूख जाता है इसका नाम वेगरा कुछ भी नहीं जानता तो बहुत ही डिस्टर हो जाता है सरकस का जो मास्टर होता है उसे अपनी प्रावलोम बताता है मास्टर इस लटकी को जानता है पर उसे इसकी information नहीं देने वाला होता मास्टर कहता है कि तुम कुछ काम नहीं करते काम ने तुम बहुत यह अच्छे काम के होंगे पर यह city है, city में तुम इस तरह से नहीं रह सकते तुमारे पास अगर job नहीं होगी तो उसे तुम अच्छी life नहीं दे पाऊगे वो उसे उसका पता नहीं देने वाला होता एड कहता है कि तुम सरकस के मास्टर हो तुम मुझे यहाँ job दे सकते हो मास्टर कहता है, इसे ही मैं किसी को कुछ भी नहीं देता एड फिर बोलता है कि मैं free में काम कर सकता हो मुझे सिर्फ उस लड़की का पता चाहिए मास्टर फिर एड से एक deal करता है यह कहता है कि जिस मन तुम मेरे लिए काम करोगे उस मन्द उस लड़की के बारे में एक चीज में तुम्हें पता हूँगा आवा में दिखता है कि बहुत अजीब हो गरीब ये काम एड करता है एड सरकस में हट भी हो जाता है फिर भी एक काम वो करता रहता था तीन साल गुज़र जाते है और उस लड़की के बारे में चोटी चोटी बाते उसे पता जल जाती है जैसे कि उसे म्यूजिक पसन है पर ये लड़की कौन है क्या है इसे कुछ भी इसके बारे में पता नहीं होता जब एक दिन अपने मास्टर से मिलने जाता है तो उसके ट्रे एड के साथ इसे खेलना था, इसी वज़े से यह उस पर अटेक कर रहा था, एड कहता है कि कभी-कभी आपको चीज़े लगती है कि जो बहुत ही डरावनी है, पर एक्चॉल में वो आपसे हेल मांग रहे होते हैं, अगर आप लोगों कमपेशन से ठीट करोगे, तो वही कमपे वो कहता है, वो कहता है कि वो यूनियर सिटी में है, उसका सेमिस्टर खतम होने वाला है, तो जल से जल तुम वहाँ चले जाओ, एड बहुत ही खोश हो जाता है, वो भागते बागते यह लड़की जहार रहती है, यह आप पहुच जाता है, इस रड़की का नाम सैंडरा है यह सेंडरा का डोर खटकर डाता है, उसे कहता है, वो तुम से बहुत ही ज़्यादा पैर करता हौं, तुमारे लिए मैंने तीन सार मेहनत की है, उसके साथ जो सब हुआ हैं, यह उसे कहता है, सेंडरा कहती है कि तुमारे रेटे Calvin से तुमारे बारे मैं जानती हूँ, पर हमा अगर वो टाउन से नहीं निकलता, तो वो सैंडरा से शादी कर सकता था, एड को फिर रियलाइज होता है, कि इतने आसनी से, जिस वारत से प्यार करता है, इसे वो जाने नहीं दे सकता, ये फिर उसके क्लास्टरूर में उसे प्यार करता है, ये बड़ा से अक्षरों से में ल समती, वेल हमें सब फर्स्ट आता था, और ये कभी भी फोकस में नहीं आ पाया, सैंडरा एड से कहती है कि प्लीज इसे मत मारना, एड फिर बहुत मार खाता है, सैंडरा फिर जिससे उसने शादी होने वाले होती है, उससे प्रेक अप कर लेती है, इन दोनों की फिर शादी मिशन्स ले लिए, जो बहुती डेंजरस थे, तो उसे 21 साल सर्व करना पड़ेगा, तो इस तरह के मिशन एड ने लिए, इसी मिशन पर कोरियन लोगों से उसे नुकलियर पावर पार्ण के प्लैंस चिनने थे, ये चिननने के लिए वो एक सरकस टाइप जगा पर ही आ गया उसने जब वहाँ से प्लैंस चोरा लिये, तो वहाँ दो शोगर्स आ गई, ये दोनों एक दूसरे की बोड़ी से कनेक्टेड थी, ये बहुती डर चुकी थी, और इनने सिपायों को बुला लिया, तो एड मर सकता था, एड ने फिर सैंडर की फोटो इने दिखाई, एड कह पसा गया, तो सैंडरा बहुती खुश हुई थी, हम फिर से प्रेजेंट दिखाया जाता है, हमें एड का सन विल और इसकी वाइफ बेड में है, ये हमें दिखता है, उसकी वाइफ कह रही हो थी है, तो मैरे फादर की लगसरी बहुत इंट्रेस्टिंग है, ये स्टोरी जे फिर भी इन्हें सुनना बहुत ये अच्छा लगता है, विल कहता है कि ये स्टोरी जे सुनना अच्छा लगता है, तो सही है, पर ये गलत भी है, मेरे फादर कौन है, ये मुझे पता ही नहीं है, उनकी एक पूरी लाइफ अलग है, ये मुझे लगता है, मैं जब भी station है कि अपने फादर को नहीं जानता यह सब उन्हें फादर को कहता है यह कहता है कि एक बार लास्ट बार मुझे सब को सच बता दो तुम कौन हो यह मुझे जानना है एड कहता है कि जब से मैं पॉन हुआ हूँ मैं यही हूँ मैं कोई भी अलग आदमी हो यह मैं तुम्हें न पाहरे वो तीन साल तक रहा था या एक्चौन में मशिन एक्जिस्ट करती है यानि कि एड जो सब कह रहा था इसमें कुछ न कुछ तो सच्चा ही थी यह विल को पता होता है फिर से हमें विल की स्टोरी स्टार्ट होए दिखती है विल कहता है कि जब मैं आर्मे से वापस आ ग रखता है तो इसी वज़े से यह जो रोड जॉब है इसके लिए फरफेक्ट होता है अब हमें दिखता है कि एड बहुत अच्छा सेल्समेन बन जाता है इसके वज़े से इसके बात बहुत अच्छी कार भी आ जाती है एक दिन जब एड टाउन में था और बैंग में आया कि बाहर भी बहुत सारा एडवेंचर है इसी वज़े से पुरी लाइफ में अब एडवेंचरर की तरह जिना चाता हूँ इसलिए अब मैं ये बैंक लुटने वाला हूँ ये पोएट फिर गन निकाल लेता है और इस बैंक को लुटता है एड के गाड़ी में वो बेठा हु एड को उसने वाल लुटने के लिए बोला हूँ आता है ये जो वाल लुटता है ये खाली होता है एड फिर पोएट को समझाता है ये जो सिटी है ये बैंक करप्ट हो चुकी है इसी वज़े से इसमें जादो कुछ पैसे नहीं है वो से कहता है कि अगर तुम्हें पैसे ही तो बैंक लोटना ये सही काम नहीं है तुम्हें अगर साच मुझ में अच्छे पैसे चाहिए हो के तुम वाल स्टीट में जा सकते हो चीज़े वो उसे वाल स्टीट के बारे में समझाता है यानि कि अगर पोएट स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करेगा तो बहुत ही र अब अगर हम इस स्टॉरी में देखे तो उस पोएट को एड ने हेल्प की थी फाइनाशल सिचुएशन के लिए उसे क्या करना चाहिए ये उसे गाइड उसने किया था एक सिंपल चीज थी पर जब इसने रॉबर इसमें डाली उसे बहुत ज्यादा फाइदा हो गया ये कोई भूलने नहीं वाला अब फिर से प्रेजन दिखाया जाता है विल अपने फादर की सब चीजे सॉट आउट कर रहा होता है उसे कुछ पेपर मिलते है इसमें उसके फादर के नाम पर एक बड़ा सा घर है ये उसे पदा चलता है उसका शक होता है कि उसके फादर का कही अफेर चल रहा था उससे लगता है कि यहां जाएगा तो उसे वो औरत मिल जाएगी विर फिर वहाँ विसिट करने के लिए चला जाता है उसमें जो औरत रह रही है इस औरत को जब हम देखते है तो मुवी के फर्स में हमें जो वीच दिखाई गई थी ये वही औरत है पर अभी वीच बनी हुई नहीं है, विल उसके घर में आता है, उससे गहता है, यह मुझे पता है कि तुमारे और फादर में कुछ तो था, मेरे फाद बहुत सारी ओड़ों के साथ फलट करते थे, उनके बहुत सारे चक्कर होंगे, यह मुझे पता था, यह कहिती कि मैं बता सकती तो रोड से वह जा रहा था, एक दिन स्टॉम आ गया और वो फिससे स्पेक्टर टाउन में आ गया, यह भी टाउन था, जो मोवी के फर्स्ट में हमने दिखा था, जो बहुत ही परफेक्ट टाउन था, जब इस टाउन वह वापस आ गया, तो ए टाउन बर्भाद हो चुका यहां के लोगों से जब उसने बात की तो उसे पता चला के टाउन बैंकरप्ट हो चुका है एड को बहुत ही बुरा लगा एड को अब इस टाउन को फिर से बनवाना था इसे वज़े से उसने अपने जो सब फ्रेंज से इन से मदद ली जो सरकस का मास्टर था ये भी अमेर था उसके बाद उसका वास्टिट का फ्रेंड जो पोईट है ये भी अमेर था इन सब की मदद लेकर उसने एक ट्रस्ट ली और पूरे टाउन को बाए कर लिया इससे जो टाउन है ये फिर से सही से बन सकता है लाज घर बचा हुआ था तो उसे खरीदने जब हो गया तो ये लड़की वहा थी इसने एड से कहा कि वो ये हाउस बेजना नहीं चाहती इनकी बातों बातों में इसे पता चला कि जो स्पेक्टर में जो छोटी लड़की थी जिसने उसे कहा था कि वो उसे पसंग करती है ये वही लड़की है इसका दिल तूट चुका था अब ये दोनों एक दूसरे से फिर से मिल गए है उसे खेती है कि प्लीज यहाँ से चले जाओ जब एड़ वास से जा रहा होता है तो इस घर का डोड तोट जाता है अब इस घर को सही करना एड़ का प्रोजेक बन जाता है इगर टेड़ा होता है तो अपने मॉंस्टर फ्रेंड से वो हेल्प लेता है इसे वो सही से करता है इसे पेट वेकरा करता है और पुरी घर की मरमत कर देता है जब इस लड़की को help कर रहा था तभी इन दोनों में नजदी की आ गए इसे kiss करने वाली थी पर Edd ने उसे रोक लिया Edd ने कहा था कि वो अपने wife से बहुत ही प्यार करता है वो इसके साथ affair नहीं कर सकता Edd जब जा रहा था तब इस लड़की ने उसे जो Will थी वो वापस कर दी इसके बाद बहुत सारा टाइम गुजर गया और जहाए लड़की रहती थी यह विज़ बन गई जहां से यह स्टोरी स्टार्ट हुई थी यही पर यह खतम हो गई बेचारा Will यहाँ बहुत ही डिसब्मोइटर हो जाता है जिस तरह से उसके फादर उसे कुछ भी सच टोरी नहीं बताते उसी तरह से उसे लगता है कि यह औरत भी इसी तरह से उसे जलाव दे रही है Will जब घर पर आता है तो उससे पता चलता है कि उसके फादर को फिसे स्ट्रोक आ चुका है अब इसके फादर मरने वाले है Will अपने फादर से लास्ट बात करने के लिए आता है इस हॉस्पिटल में जो डॉक्टर होता है यह Will से बात करता है ये विल से बुशता है कि क्या तुम्हें पता है कि तुम कैसे बॉन होए थे विल कहता है कि मेरे फादर ने मुझे कभी सच्छा ये बता ही नहीं है डॉक्टर कहता है कि तुम्हारे मदर प्रिणन थी पर तुम्हारे फादर जॉब के लिए बाहर गए थे तुम जब बॉन होए थे तब ही यहां नहीं थे डॉक्टर फिरूट से समझाता है तुम्हेरे फादर ने तुम्हें जो स्टोरी बताई होगी बहुत ही एडवेंचरस होगी अगर यह स्टोरी जैसी है वेसे अगर वो तुम्हें बता दे थे इसके फादर फिरूट जाते है इसके फादर उसे बोलते है कि अब मैं कैसे मरने वाला हूँ इसकी स्टोरी तुम मुझे सुनाओगे विल को पता चल जाता है कि उसके फादर उसे क्या खहना चाते थे इसके फादर मरने वाले है यह बहुत इडिफिकल्ट चीज है, लाइफ में इस तरह से बहुत सारी डिफिकल्ट चीज़ों से आपको उज़रना पड़ता है, इसे आप किस तरह से इंट्रेस्टिंग बना सकते हो, इसे किस तरह से positively आप देख सकते हो, इसका एक ही वे है कि इसे एक fictional story में convert कर दे, इसके अब किस तरह से मनने वाल है और इनका funeral विगरा किस तरह से होगा इसके एक fictional story बनाकर विल उनने सुनाना start कर देता है यह अपने फादर को कहता है कि एक दिन अजनक से तुम उठ गए और अच्छे होगे अस्पिटल में हमें सब लोग रोकना चाते थे पर हम कभी भी नहीं रुके हम वहाँ से भागते भागते गाड़ी में बेट कर चले गए इस रास्ते में traffic थी पर आपके जो monster friend थे उन्होंने इस traffic को बाहर निकालने के लिए बहुत ही help की सब गाड़ियों को रस्ते से बाहर उन्होंन निकाल दिया मैंने फिर आपको गोत में उठा लिया अचनक आपका जो weight था वो पहुत कम हो चुका था जब हम river के पास आये तो सब आपके friends वहा थे यानि कि सरकस का master कोरिया में जो twins लड़किया उसे मिली थी ये लड़किया जो poet था वो और उसका monster friend थो यह है ही जो सब लोग Ed को जान दे थे वो सब यहा थे यह हसी खुशी उसको चेयर कर रहे थे विल फिर अपने फादर को river के पास लेकर रहा है जब पानी में अपने फादर को उसने डाला तो उसके फादर fish बन गए एक बड़े सी fish वो बन गए है यही वो story खतम कर देता है यह अपने फादर को कहता है कि जो तुम हमेशा से थे वो तुम बन गए इतने बड़े आफ fish है तो आपको कोई पगड़ नहीं सकता आपको कोई रोक नहीं सकता डेत यह बहुत ही difficult subject होता है इसके बात क्या होने वाला है किसी को पता नहीं है विल के फादर एड यह भी अपने डेत के लिए बहुत ही परेशान होते यह डर रहे होते है पर उनका सन यानि की विल जब इन्हें स्टोरी सुनाता है तो अब यह चेंज से मर जाते है अब हमें एड का funeral दिखाया जाता है इस funeral में सब लोग आते हुए में दिखते है सरकस का master, twin और वो monster यह सब वहाँ आ चुके है अब हमें reality में वो case थे यह सब दिखता है एड ने स्टोरी में हमें बताया था कि यह जो twins थी एक दूसरे से जुड़ी हुई थी पर यह reality में वैसा नहीं था actual में twins थी और हमेशा एक दूसरे के साथ वो रहती थी इसी वाज़े से उसने fiction में एक दूसरे से जुड़ी हुई थी यह उसने बता दिया था जो monster story में उसने बताया था वो इतना बड़ा सा monster नहीं था यह सिर्फ बहुत ही heightened आदमी था यानि कि एड ने जो reality थी उसको सिर्फ exaggerate कर कर बताया था हमें दिखता है कि Will को भी बच्चा हो चुका है जो stories उसके father जिस तरह से बता दे थे उसी तरह से वो भी stories अपने बच्चे को बताता है यही movie end हो जाती है इस movie में हमें बताया गया है कि मरने के बाथ हम legacy छोड़ कर जाते है हमारे आसबास जो सब लोग होते है वो हमें stories में ही याद रखते है अगर हमें लोग stories में याद रखे तो हम अमर हो जाते है इस movie में जो भी life हमें जीनी है एक adventure की तरह हमें जीनी चाहिए एक message दिया जाता है कितने भी पुरे time में आप रह रहे हो तो भी आप अच्छे से जी सकते हो अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like और comment ज़रूर कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस channel के subscribe कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया